बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम Norma Lateralis के बारे में पढ़ेंगे। लेटरल व्यू ऑफ स्कल जो है उसको हम Norma Lateralis में पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे कि बोन्स इसमें कौन कौन सी आ जाती हैं। इसमें हमारे पास फ्रंटल बोन आ जाती है, नेज़ल, मैक्सिला, जाइगोमेटिक, उसके बाद स्फिनॉइड, पेराइटल, टेम्पोरल और mastoid part of temporal bone और ऑक्सीपिटल बोन। ये सारी बोन्स जो हैं ये Norma Lateralis में आती हैं। उसके बाद इसकी अदर फीचर्स में हमारे पास सबसे पहले आ जाती हैं temporal lines. Two temporal lines होती हैं जो कि zygomatic process of frontal bone से ये स्टार्ट होती हैं, रन करती हैं बैकवर्ड। जो सुपीरियर टेम्पोरल लाइन है वो पोस्टीरियर सरफेस ऑफ द जो पेराइटल बोन है वहाँ पे जाके एंड हो जाती है। जो इन्फीरियर टेम्पोरल लाइन है वो रन करती है बैकवर्ड डाउनवर्ड। यहाँ पे इसका थोड़ा सा पार्ट नज़र आ रहा है और यहाँ पे ये सुप्रामेस्टॉइड क्रेस्ट के साथ आके कॉन्टीन्यूस हो जाती है। Then हमारे पास आ जाते हैं zygomatic arch. This is the zygomatic arch और इसको जाइगोमा भी कहते हैं। अब इसकी फॉर्मेशन कैसे होती है? एंटीरियर जो वन थर्ड है उसमें it is form by the temporal process of zygomatic bone और जो पोस्टीरियर टू थर्ड है here it is form by the zygomatic process of temporal bone. और जहाँ पे ये दोनों की फॉर्मेशन हो रही है वहाँ पर एक सूचर होता है ये वाला, इसको हम कहते हैं जाइगोमेटिक और टेम्पोरल सूचर। अब इसमें जो जाइगोमेटिक आर्च है इसका ये वाला अपर बॉर्डर है, ये वाला इसका लोअर बॉर्डर है, ये इसकी आउटर सरफेस है और ये अंदर की तरफ इसकी इनर सरफेस होती है। उसके बाद इसका ये जो एंटीरियर एंड होता है इसको हम कहते हैं जुगल पॉइंट। जो पोस्टीरियर एंड है वहाँ पे टू टू रूट्स होती हैं, ये एंटीरियर रूट है और ये वाली पोस्टीरियर रूट है जो कि इसको ज्वाइन करती हैं with the squamous part of temporal bone. और इसके लोअर पार्ट में यहाँ पे एक ट्यूबरकल होता है, उसको हम कहते हैं आर्टिकुलर ट्यूबरकल। उसके बाद हमारे पास जो है जाइगोमेटिक आर्च के पोस्टीरियरली इस जगह पे एक फोसा होता है, इसको हम कहते हैं मैंडिबुलर फोसा या आर्टिकुलर फोसा। इस आर्टिकुलर फोसा के पोस्टीरियरली इस जगह पे एक ट्यूबरकल होता है, इसको हम कहते हैं post glenoid tubercle. Then articular fossa और पोस्ट ग्लिनॉइड ट्यूबरकल के पोस्टीरियरली इस जगह पे एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस होता है जो कि एक्सटर्नल ईयर की ओपनिंग है। अब जो एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस है इसकी ये सुपीरियर सरफेस है, ये इंफीरियर सरफेस, ये हमारे पास आ जाती है इसकी एंटीरियर सरफेस और ये पोस्टीरियर सरफेस। अब इसमें आपने याद रखना है कि ये जो एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस है इसकी एंटीरियर सरफेस, इंफीरियर सरफेस और जो पोस्टीरियर सरफेस का लोअर पार्ट है, ये सारों की फॉर्मेशन हो रही है by the tympanic plate. This is the tympanic plate जो कि टेक पार्ट कर रही है इनकी फॉर्मेशन में। अब इसकी जो सुपीरियर सरफेस है और जो पोस्टीरियर सरफेस का जो बाकी रिमेनिंग पार्ट है वो उसकी फॉर्मेशन होती है by the temporal bone. Then हमारे पास आ जाता है इसमें एक और यहाँ पे एक होती है सुप्रामेस्टॉइड क्रेस्ट, इस जगह पे होती है जो कि postero superior margin of the जो एक्सटर्नल एकॉस्टिक मेटस है उसमें होती है, ठीक है। इस वाली स्कल में ज़्यादा अच्छी नज़र आ रही है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये एक्सटर्नल एकॉस्टिक मेटस है और इसके बिहाइंड इस जगह पे एक यहाँ पे एक ट्रायंगल है जिसको हम कहते हैं सुप्रामेटल ट्रायंगल, ठीक है। इसकी जो बाउंड्रीज हैं इसमें हमारे पास above it is form by the suprameatal supramastoid crest. अब ये जो सुप्रामेस्टॉइड क्रेस्ट जो है एक्चुअली क्या है कि जो ये जाइगोमेटिक आर्च जो है इसको जब यहाँ पे एंड होती है तो इसको थोड़ा सा पीछे और ले जाएं तो इसी को हम कह देते हैं कि सुप्रामेस्टॉइड क्रेस्ट है, ठीक है। तो ये और यहाँ पे ये आ जाता है हमारे पास postero superior margin of the external acoustic meatus, ठीक है। और इन दोनों लाइंस को जब हम आपस में ज्वाइन करते हैं तो इस जगह पे जो ट्रायंगल बनती है उसको हम कहते हैं सुप्रामीएटल ट्रायंगल। इसका मतलब ये कि इस ट्रायंगल जो अगर हम इसकी बाउंड्रीज देखें तो above it is bounded by supra supramastoid crest और बिहाइंड जो है it is form by the postero superior margin of external acoustic meatus और इन फ्रंट जो है जहाँ पे हम इन दोनों बाउंड्रीज़ को आपस में मिलाएंगे तो उससे ये बाउंड्री बनेगी। उसके बाद हमारे पास आ जाता है इसमें देन हमारे पास आ जाता है mastoid part of temporal bone. ये mastoid part of temporal bone है इसके और जो squamous part of temporal bone है उनके दरमियान में इस जगह पे एक ऑब्लिटरेटेड सुचर होता है, उसको हम कहते हैं squamomastoid suture. Then parietal bone और ये जो mastoid part of temporal bone है इन दोनों के दरमियान में इस जगह पे जो सुचर होता है इसको हम कहते हैं parietomastoid suture. Then occipital bone और जो mastoid part of temporal bone है इन दोनों के दरमियान में ये जो सुचर होता है उसको हम कहते हैं ऑक्सीपिटोमेस्टॉइड सुचर। अब लेटरली जहाँ पे इस जगह पे जहाँ पे लैम्डॉइड सुचर, पेराइटोमेस्टॉइड सुचर और ऑक्सीपिटोमेस्टॉइड सुचर ये जहाँ पे आपस में मीट करते हैं उस पॉइंट को हम कहते हैं एस्टेरियन, इस वाले पॉइंट को कहते हैं। और it is the site of posterolateral और मेस्टॉइड फोंटेनेले इन इन्फेंट्स और ये ट्वेल्व मंथ की एज तक जो है ना क्लोज हो जाता है। देन हमारे पास आ जाता है कि इसमें हमें जो है ये जो प्रोजेक्टेड पार्ट है mastoid part of temporal bone का उसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं मेस्टॉइड प्रोसेस। और इसके अलावा इसमें हमें स्टाइलाइट प्रोसेस भी इस Norma Lateralis में नज़र आएगा, ये स्टाइलाइट प्रोसेस है। देन हमारे पास आ जाते हैं कि इसमें डिफरेंट फोसाज हमें नज़र आएंगे। ये जो जाइगोमेटिक आर्च है इससे ऊपर ये वाला जो ये जगह होती है उसको हम कहते हैं टेम्पोरल फोसा है जो कि फील्ड होता है विद द टेम्पोरलिस मसल। और जाइगोमेटिक आर्च के बिहाइंड मतलब इस जगह पे जहाँ पे एंगल ऑफ मैंडिबल साइड पे आ जाएगा, इस जगह पे इंफ्रा टेम्पोरल फोसा होता है। और इसके अलावा यहाँ पे इस जगह पे टेरिगो पैलेटाइन फोसा होता है जिसको हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। तीन फोसाज हैं, इस जगह पे टेम्पोरल फोसा होता है, यहाँ पे इंफ्रा टेम्पोरल फोसा और इस जगह पे होता है टेरिगो पैलेटाइन फोसा। अब यहाँ पे एक बात इंपॉर्टेंट है कि ये जो टेम्पोरल फोसा है इसके फ्लोर में यहाँ पे एक एच शेप स्ट्रक्चर है जिसको हम कहते हैं टीरियोन। ये जो टीरियोन है ये फोर बोन से मिलकर बनता है, एंड फ्रंटल बोन और greater wing of sphenoid bone, parietal bone और squamous part of temporal bone. इसकी क्लिनिकल क्लिनिकल इंपॉर्टेंस ये है कि ये इंटरनली यहाँ से जो है ना anterior branch of middle meningeal artery pass कर रही होती है। इसके अलावा मिडल मेनिंजियल वेन और स्टेम ऑफ लेटरल सल्कस जो है ना वो पास कर रही होती है। अगर रोड साइड एक्सीडेंट हो जाए या किसी वजह से ये रप्चर हो जाए मिडल मेनिंजियल आर्टरी तो उसकी वजह से क्या होता है कि क्लॉट फॉर्मेशन हो जाती है और ये lead it lead to the extra extra dural haemorrhage, जिसकी वजह से लाइफ थ्रेटनिंग ब्लीडिंग होती है। और अगर इसे टाइमली मैनेजमेंट ना की जाए इसकी तो इसकी वजह से क्या होता है कि डेथ हो जाती है। ये टीरियोन जो है ये this is very important. It was all about the Norma Lateralis.